समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhileshyadav ने उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती के मामले को लेकर एक बार फिर से योगी आदित्यनाथ की अगुवाई वाली भाजपा सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने अभ्यर्थियों की तरफ से किए जा रहे प्रदर्शन का वीडियो ट्वीट करते हुए आरक्षण सूची के लिए तीन महीने की समय की मांग को लेकर संदेह जाहिर किया है। अखिलेश ने लिखा, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ईमानदारी से नियुक्ति के लिए तीन घंटे में कंप्यूटर पूरी सूची तैयार कर सकता है। उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार इसके लिए तीन महीने का जो समय मांग रही है वो संदिग्ध है। इससे अभ्यर्थियों में घपले, घोटालेबाजी, भाजपा सरकार के खिलाफ ये संदेह पैदा हो रहा है कि किसी के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में इस मामले को ले जाकर कहीं आरक्षण विरोधी भाजपा सरकार इसे अपने बचे हुए कार्यकाल के लिए टालना तो नहीं चाहती। भाजपा का सबसे बड़ा संकट ही यही है कि उसका असली चेहरा जनता ने देख लिया है और अब जनता भाजपा की सूरत और सीरत पहचान गई है। akhileshyadav ने कहा कि bjp सरकार ने पिछड़ों दलितों का आरक्षण छीना है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में पिछड़ों दलितों को न्याय नहीं मिला। bjp सरकार ने अपना भ्रष्टाचार और गलत काम छिपाने के लिए शिक्षक अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। उन्होंने कहा कि पिछड़े दलित वर्ग के सभी नेता भाजपा छोड़कर पीडीए के साथ आए। उधर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में सीएम योगी और bjp सरकार के सहयोगी नेताओं की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल समेत कई नेताओं ने कोर्ट के फैसले का स्वागत किया है। तो वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय के ऑब्जर्वेशन और माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद की लखनऊ बेंच के निर्णय के आलोक में कार्रवाई करने के लिए विभाग को निर्देश दिए गए हैं। इस मामले में यूपी सरकार का स्पष्ट मत है कि संविधान द्वारा प्रदत्त आरक्षण की सुविधा का लाभ आरक्षित श्रेणी के लिए अभ्यर्थियों को प्राप्त होना ही चाहिए। किसी भी अभ्यर्थी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। ऐसे तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें kelanchal times.
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नजर।